नमस्कार, NewsClick में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आप देख रहे हैं हमारा बहुत ही खास कार्यक्रम इतिहास के पन्ने मेरी नज़र से। इस सप्ताह आंदोलनकारी किसानों की हिस्टोरिक जीत हुई है, उसके लिए आप सबको और तमाम हिंदुस्तानियों को बहुत बहुत बधाई। हर बीता हुआ पल इतिहास बन जाता है। जिस घड़ी में आप ये कार्यक्रम देख रहे होंगे वो आपके निजी इतिहास का हिस्सा बन जाएगा। इतिहास लेकिन हमें हर कदम पर सीख देता है, रिफ्लेक्शंस दिखाता है। इतिहास में हमको प्रेजेंट दिखाई देता है, प्रेजेंट में हम इतिहास से सीखते हैं। पिछले एक साल से दिल्ली के बॉर्डर्स पर आंदोलन कर रहे किसानों की जीत हमें इतिहास के कुछ खास एपिसोड्स की याद दिलाती है। पिछले वर्ष दिल्ली के बॉर्डर्स पर किसान आंदोलन के शुरुआत के बाद इस कार्यक्रम में मैंने 1988 के भारतीय किसान यूनियन फार्मर्स एजिटेशन की बात की थी। कैसे अक्टूबर 1988 में दिल्ली में एक सप्ताह लंबा आंदोलन चला था और शहर पूरी तरह से पैरालाइज हो गया था। उसके बाद दिल्ली के बोट क्लब में पब्लिक रैलीज बैन कर दिए गए। साथ ही उस आंदोलन के द्वारा राजीव गांधी की सरकार की लेजिटिमेसी कंप्लीटली अंडरमाइन हुई थी। On the 25th of October 1988, almost 5 lakh farmers decided to make the Boat Club lawns as their home. It is the same Boat Club lawn which has now been destroyed to make a new signature monument for this regime called the Central Vista. This was made the home by the 5 lakh farmers in 1988. Hindustan की एलीट के लिए ये एक नर्व रैकिंग एक्सपीरियंस था। स्ट्रॉन्ग पैरेलल्स थे जनपथ पर धरना और दिल्ली के बॉर्डर्स पर जो एक साल से चल रहा था, उसी रेजोल्यूटनेस के साथ किसान बैठे थे। 1988 के किसान आंदोलन ने पश्चिमी उत्तर प्रदेश के महेंद्र सिंह टिकैत का नाम राष्ट्रीय स्तर पर यूनिवर्सलाइज कर दिया था। In the course of the agitation, Tikait used well-known Gandhian tools of mass politics, non-violence and non-cooperation.
Mahendra Singh Tikait emerged in the public arena in October 1986 and over the next few years made a mark primarily by becoming a farmer's leader with a strong secular orientation. उसी तरह इस बार के किसान नेताओं ने भी सेक्युलरिज्म और नॉन वायलेंट मेथड्स पर अडिग रहे। आखिर उन्होंने कैसे सीखा शांतिपूर्ण नॉन वायलेंट विरोध आंदोलन को सस्टेन करने के लिए सबसे सही और स्ट्रेटेजिक तरीका है? किस वजह से उन्होंने एक ऐसे क्षेत्र में धर्मनिरपेक्ष रास्ता चुना जहां बहुत अधिक सांप्रदायिक कॉन्फ्लिक्ट का ट्रेडिशन रहा है ओवर सेवरल डेकेड्स। हिंदुस्तान के किसान आंदोलन की एक बहुत लंबी परंपरा रही है। Victory of the farmers this year is yet another Champaran movement of 1918 when Gandhiji's first satyagraha in Bihar succeeded and the British regime was forced to abolish free indigo plantation in some areas of the land holdings. इससे पहले भी 19th century के पहले हाफ से ही हमें कई आंदोलन देखने को मिलते हैं। Because land was sacrosanct for farmers in the early 19th century, Rajput peasants successfully secured abolition of sale of land by public auction. The 1817 agitation in Odisha against the decision to tax what were previously tax-exempt service lands was also witnessed during the same period. Mysore state, Madras Presidency, Karnal, Nagpur, Kolhapur, इन तमाम जगहों पर अंग्रेज को लैंड रेवेन्यूज बढ़ाने के फैसले को वापस लेना पड़ा जब प्रोटेस्ट्स हुए। Very recently, as part of the BJP's tribal outreach, Prime Minister Narendra Modi announced that Birsa Munda's birth anniversary would be celebrated as Janjatiya Gaurav Divas. BJP और सरकार से जुड़े हर नेता संताल विद्रोह को रोमांटिसाइज करते हैं, परंतु उनमें से कोई मेंशन नहीं करता that the previous Adivasi farmers agitations were precursors to the rebellion led by Birsa Munda. अब एक और विडंबना देखिए, BJP और ये सरकार Sardar Patel की बहुत दुहाई देती है। मोदी के इनिशिएटिव पर गुजरात में नर्मदा के तट पर दुनिया का सबसे ऊंचा स्टैचू बनाया गया है। उस जगह को पॉलिटिकल पिलग्रिमेज के तौर पर प्रमोट किया जाता है। The entire effort is to showcase Sardar Patel as the one who integrated India, the Iron Man who ensured that 550 princely state acceded to India. Patel को जवाहरलाल नेहरू, यहां तक कि गांधी जी के भी विरोधी के रूप में चित्रित किया जाता है। परंतु आपने किसी भी BJP सरकार या फिर पूरे संघ परिवार के नेता को क्या कभी समझाते हुए सुना है कि आखिर वल्लभ भाई पटेल सरदार कैसे बने? उनको सरदार कब से कहा गया? किसने शुरू किया था ये टाइटल उनको देना? The story started sometime in 1926 in Bardoli Taluka of Surat district in Gujarat. उस समय तालुका में 222 स्क्वायर मील में फैले एक गांव थे। बड़ी संख्या में परिवारों के सदस्य पूर्व और दक्षिण अफ्रीका में जाकर बस गए थे, एमिग्रेट कर गए थे। वे वहां से पैसे भेजते थे और इसी वजह से बारदोली की आर्थिक स्थिति दूसरे एरियाज के कंपैरेटिवली बेहतर थी। बस इतना काफी था अंग्रेजों के लिए। लैंड रेवेन्यू तुरंत बढ़ा दिया। दो साल बॉम्बे लेजिस्लेटिव काउंसिल में प्रोटेस्ट्स और पिटिशंस का सिलसिला चलता रहा। Some time before November 27, when the enhanced land revenue was to become effective, a delegation of farmers requested Vallabhbhai Patel to involve himself with the issue. उस वक्त वल्लभ भाई गुजरात प्रदेश कांग्रेस कमेटी के प्रेसिडेंट थे, जो वो लंबे समय तक रहे। उन्हें यकीन नहीं था उस वक्त कि बारदोली के किसान आंदोलन शुरू करने के लिए तैयार हैं, whether they were prepared to launch such an agitation. He asked his close associates to travel very discreetly through Bardoli and survey the situation, quietly assessing sentiments and resoluteness of peasants. एक मीटिंग हुई, पटेल ने गांधी को ये रिपोर्ट्स दिए। उन्होंने पूछा कि क्या वल्लभ भाई और अन्य नेताओं को गिरफ्तार किए जाने पर भी किसान प्रतिबद्ध रहेंगे? उनको जवाब हां में मिला। पटेल की तरफ गांधी जी ने देखा और पूछा, आपकी क्या राय है? राजमोहन गांधी ने पटेल की जीवनी में लिखा, I have studied the case and have no doubt that the cause is just. He quoted Patel as saying in that meeting. To that Gandhi replied, then there is nothing more to be considered. Victory to the Gujarat people.
लेकिन फिर भी वल्लभ भाई खुद वहां जाके सिचुएशन की जांच करना चाहते थे। उन्होंने 4 फरवरी 1928 को बारदोली का दौरा किया। किसानों के संकल्प के बारे में सुनिश्चित होने पर ही उन्होंने गवर्नर को एक पत्र लिखा। He said that the enhanced revenue was flagrant injustice. Patel ने मामले की जांच के लिए एक, एक निष्पक्ष ट्राइब्यूनल की मांग की। कहा कि यदि यह स्थापित नहीं किया गया तो उन्होंने चेतावनी दी उनके पास और कोई चारा नहीं रहेगा सिवाय लोगों को राशि भुगतान करने से इनकार करने के लिए कहना। The letter was routinely sent to the revenue department and the 15th of February 1928 was declared as the final date for paying the first installment. जैसे जैसे तारीख नजदीक आती गई, लोग और दृढ़ होते गए। वल्लभ भाई ने महसूस किया ये अब उनका नहीं बल्कि किसानों का फैसला था। 12 फरवरी को बैठक बुलाई गई। स्वराज के बारे में कोई रेफरेंस नहीं था। Patel was clear that the question in Bardoli was not Swaraj but increased land revenue. यहां पे मैं कुछ याद दिलाता हूं, जब किसानों का आंदोलन पिछले साल शुरू हुआ था तो काफी ग्रुप्स ने ये कोशिश की थी कि जो एंटी सीएए एजिटेशन था उनकी जो मांगे थी उसको भी इंटीग्रेट किया जाए, लेकिन किसानों को लगा था कि ये सिर्फ किसान स्पेसिफिक एजिटेशन बने रहना चाहिए। इसी तरह से इतिहास से सीखा जाता है, मास मूवमेंट्स के लीडर्स इसी तरह से इतिहास को रचते हैं। एक किसान ने प्रस्ताव किया था उस 1928 के मीटिंग में कि जब तक रेवेन्यू कम नहीं किया जाएगा या फिर ट्राइब्यूनल नियुक्त नहीं किया जाएगा तब तक कोई भी टैक्स का भुगतान नहीं करेंगे, कोई भी किसान। एक एक करके हर कौम के किसान खड़े हुए, ब्राह्मण, बनिया, मुसलमान और पारसी। उन सब ने रेजोल्यूशन को एंडोर्स किया। किसी ने लेकिन भाषण नहीं दिया। बस एक हिंदू भजन गाया गया और कुरान से एक पैसेज पढ़ा गया। सेक्युलरिज्म 1928 में इंडियन नेशनल मूवमेंट में फार्मर्स एजिटेशन के थ्रू इंटीग्रेट हो रहा था कई वर्षों बाद। यही चीज हमको पिछले एक साल से देखने को मिला, तमाम प्रोवोकेशंस, तमाम एलिगेशंस के बावजूद।
1928 के आंदोलन के जो नेता थे उन्होंने किसानों को चार सीख दिए। एक, दिन में घर बंद रखें और खेतों में रहिए। दो, हर दुश्मन को भी दोस्त बनाइए, दुश्मन माने जो अपना करीब का नहीं है गांव में। तीसरी बात, महिलाओं को ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में शामिल कीजिए अपने मीटिंग्स में। And fourth, be prepared for negative attention from parties that come to attach your properties. Vallabhbhai had learned organizational skills during the earlier Borsad stir against the tax, tax for nabbing dacoits. Bardoli में इन तरीकों को दोहराया गया, आंदोलन कामयाब होने लगा। अप्रैल 12 को टाइम्स ऑफ इंडिया के एक रिपोर्ट में लिखा गया, The Satyagraha shows no sign of abatement. The report continued, master of peasants' dialect and their idiom, Vallabhbhai swept them off their feet. He held them in his spell. BJP और इस सरकार के नेता जो सरदार सरदार जपते हैं वो बताते नहीं अप्रैल 1928 में किसी एक अननोन अज्ञात किसान ने आंदोलनकारियों में से ही एक वल्लभ भाई को अपने लोगों का सरदार डिक्लेयर किया था। पटेल और Gandhi had agreed that Gandhi would stay out of Bardoli. Gandhi की मौजूदगी से Bardoli Satyagraha स्वराज के संघर्ष में तब्दील हो जाता। वो नहीं चाहते थे, वो किसान स्पेसिफिक रखना चाहते थे। लेकिन उनके बीच असहमति थी। सत्याग्रह में शामिल नहीं होने वालों का विरोध प्रदर्शनकारी करते थे। Gandhi did not like this. The newly declared Sardar too was not in favor of boycott of those farmers who were not supporting the agitation. But as Rajmohan Gandhi wrote in his biography, Patel's line was more permissive. Boycott इतना vehemently मत करिए, लेकिन हाँ अपनी एंग्विश शो करिए। Bardoli Satyagraha ने अंग्रेजों पर दबाव डाला, कंसेशंस दी गई, लेकिन पटेल ने आंदोलन वापस नहीं लिया। ठीक इसी तरह से जैसे 21 महीने पहले बोला गया था कि हम ये तीन कानूनों को सस्पेंड कर रहे हैं। किसानों ने इस बार भी नहीं माना था, तब भी नहीं माना था।
पटेल ने बड़ी चतुराई के साथ किसानों के बीच सांप्रदायिक विवाद को भी अवॉइड कर दिया। ठीक उसी तरह से तमाम कोशिशों के बावजूद पूरे एक साल से ज्यादा पीरियड में इस फिलहाल के किसान आंदोलन में कोई कम्युनल डिवाइड नहीं आया। The Raj hit back and declared 31st May 1928 as a date when the land would be seized if taxes were not paid. सरदार डरे नहीं, उन्होंने घोषणा की, किसान अपनी भूमि के बिना भी जीवित रह सकता है, विशुद्ध रूप से उनकी काम करने की क्षमता के बल पर। The official threat failed. On the 17th of June, K.M. Munshi resigned his legislature seat. He wrote to the governor that in villages he visited, not one man or woman was regretful and worried. इससे प्रोत्साहित होकर Sardar Patel ने सत्याग्रह को आसपास के अन्य जिलों में भी विस्तारित करने का विचार किया। टाइम्स ऑफ इंडिया ने आगे यह भी कहा कि अब यहां राज की नहीं चलती है, सिर्फ सरदार की चलती है। जुलाई अगस्त में कई ट्विस्ट्स एंड टर्न्स के बाद अंग्रेजों ने किसानों की मांग को स्वीकार कर लिया। But before that Gandhi had already indicated that he was ready to take the Sardar's place if he was arrested by the government. अंततः 6th of August 1928 को Sardar Patel और बॉम्बे सरकार के फाइनेंस मेंबर, जो उस समय के मिनिस्टर होते थे, उनके बीच एक बैठक के बाद समझौता के लिए सभी बाधाओं को हटा दिया गया। All those arrested were released, dismissed talatis and headmen were reinstated and forfeited land was restored. Governor Leslie Wilson ने कहा, सरकार के पास किसानों के खिलाफ कोई इफेक्टिव वेपन नहीं था। Sardar Patel राजमोहन गांधी के शब्दों में जनरल बन गए थे। Vallabhbhai Patel was the leader of small and middle peasantry. It is time he was restored back to them. We must ensure that he is not appropriated by those who had no previous connection with him, at least on farm issues. Namaskar.